मुकवास बनाने के लिए नमकिन बड़ी सोब खटी नइम्बु डालके उसके लिए क्या-क्या लगते याँ बताती है यह बड़ीसोब हना उटा उलरा नामस्तव ऑली है बड़ीसोब ittöm छोटी चोटी अजवाइन और थोड़ा सा तील वाइट वाला तील और काला नमक अगर काला नमक नहीं है तो यह अपना स्वादोनु सारा नमक भी चलेगा और दो निम्बू उसका मैंने यह जूस निकालके रख दिया है तो अब हम क्या करेंगे अब एक बाउल लेंगे उस बाउल में साप करके रख देने का बड़ी सबसब पुरा एक वाटी बड़ी सब उसमें डाल मिक्स कर दो पिरीस में यह तील और आजवाइन मिक्स कर दो और कितना चाहिए उतना ही नमक आप डालो काला नमक एक चमच जैसा लगए सौसो ग्राम है बड़ी सो पावर धन्या डाल तो उसके लिए एक चमच से थोड़ा ज्यादा लगेगा काला नमक काला नमक और पीब स्वादुनसार नमक वाला भी नमक डालना है आमे थोड़ा सा तो उसको और चा टेस्ट आते और यह लालना है निम्बुकरस हां और अब यह अच्छा से मिक्स करने का एकदम अच्छा से और मिक्स करके बिल्कुल एक तीन गंटा तक आईसे रख देने का अच्छा से उसको लगना चाहिए नमग नीमबू और साधा नमग काला नमग और मिलते हैं तीन गंड़े के बाद इसको क्या करना है अभी ये तीन गंड़ा हो गया इसको भीगा के हो गया अच्छा से देखो है ना अभी कड़े ना ऐसा गरम करने के लिए रख देने का थोड़ा मोटा कड़े रखने का ऐसा जाड़ा वाला और ये और ग्यास एकदम बारी करने का और ये उसके अंदर ना देने का बड़ी सोक ना दाल अजवाया एंद और जीर ये अपना जीर मैम की होने तरह काला नहीं करने का गास बरिक ही रखने का जब तरह क्रिष्पी नहीं होते थुढ़ाई एकदो था बड़ी सोब खाके देखने का और इस लट रहा है आपको क्षो ये क्रिष्पी हो गया तो ग्यास बंद कर देगा तो तो कैसा लगा ये आपको मुखवास का वीडियो खटा नमकीन बड़ी सोप अच्छा लगा तो प्लीज लाइक शेर और सब्सक्राइब करिए हेल्थ के लिए बहुत अच्छा है खाना खाने के बाद थोड़ा खाएंगे तो गैस का भी ठीक हो जाता है पेट में गले में जलन है वो भी कम हो जाती है तो प्लीज ये आप बना के खाईए और मेरी चैनल को सब्सक्राइब करिए ताकि मैं आगला वीडियो और आच्छा से कर सको